तो आइए आज के इस वीडियो में हम लोग जानते हैं कि जो पोषण ट्रैकर ऐप की नई अपडेट आई है, जिसमें कि जो नए ऑप्शन को जोड़ा गया है वेरीफाई आधार का, तो इसमें आपको कुछ गड़बड़ियां देखने को मिल सकती है। जैसे कि आधार वेरीफाई वाले ऑप्शन में आपको किसी किसी बच्चे का नाम या किसी किसी लाभार्थी का नाम दो बार शो कर रहा है, तो उसको हम लोग कैसे हटाएंगे। यहाँ पे आपको मैं दिखा दूं कि इस बच्चे का जो नाम है वो दो बार शो कर रहा है, जबकि इसके माता-पिता का नाम एक ही है। इस प्रकार से कई और बच्चे हैं जो यहाँ पे दो बार दिखा रहे हैं, तो उसको हम लोग यहाँ से कैसे हटाएंगे। जैसे कि नीचे मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि यहाँ पे भी जो इस बच्चे का नाम है वो दो बार शो कर रहा है। हो, हो सकता है कि जो उनके माता-पिता हो अलग-अलग हो, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे जो बच्चे हैं इनके माता-पिता का नाम सेम है, एक ही माता-पिता के जो बच्चे हैं वो दो बार यहाँ पे नाम ऐड हो चुका है। तो ये क्यों ऐड हुआ है और इसको हम लोग कैसे हटाएंगे, इस आधार वेरिफिकेशन वाले ऑप्शन से हम लोग हटा पाएंगे या नहीं हटा पाएंगे, इसकी भी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो आज की ये वीडियो आप सभी anganbadi बहनों को यूज़फुल लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसे कि मान लीजिए अगर आपके आधार वेरीफाई करने वाले ऑप्शन में दो दो नाम शो कर रहे हैं तो उसका कारण क्या है, तो चलिए हम इसके कारण के बारे में पहले समझ लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे बेनिफिशरी वाले कैटेगरीज को ओपन करेंगे और यहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा कि किस कैटेगरी के जो नाम है वो वहाँ पे दो बार शो कर रहा है। और जैसे कि हमारे पोषण ट्रैकर ऐप में जो बच्चों का दो बार नाम शो कर रहा है वो यहाँ पे छः माह से तीन साल वाले बच्चों का नाम यहाँ पे दिखा रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो अभिराज कुमार जिस बच्चे का नाम है यहाँ पे दो बार शो कर रहा है। तो इसके पीछे कारण क्या है, जैसे कि अगर आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में अपडेट आने से पहले मान लीजिए जो छः माह से बच्चे का उम्र ज़्यादा हो गया था उसको आप लोग छः माह से तीन साल वाले कैटेगरी में ऐड किए होंगे और अभी आप लोग अपडेट में जान ही रहे होंगे कि जो नया वाला अपडेट आया है जिसमें कि जो बच्चों की कैटेगरी है वो ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र हो चुकी है, तो उसी के कारण यहाँ पे दो बच्चों का नाम दिखा रहा है। जैसे कि ऑटोमेटिक वाले में से एक बच्चे का नाम वहाँ से डिलीट किए होंगे लेकिन डिलीट नहीं हुआ होगा, तो उसी बच्चे को फिर से यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया गया है। इसी के कारण हो सकता है कि आप लोगों के पोषण ट्रैकर ऐप में इस प्रकार से दो दो नाम दिखा रहे होंगे। तो इसको आप लोग क्या कीजिएगा, यहाँ से आप लोग जिस बच्चे का जो दो नाम है उसको आप लोग यहाँ से एक बच्चे का नाम डिलीट कर दीजिएगा। जैसे कि डिलीट करेंगे और देखेंगे कि वहाँ पे जो आधार वेरिफिकेशन वाला ऑप्शन है उसमें से उस बच्चे का नाम हट रहा है या नहीं हट रहा है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे डिलीट बेनिफिशरी वाले कैटेगरी में आ जाना है और यहाँ से उस बच्चे का नाम, एक बच्चे का जो नाम है वहाँ से आपको डिलीट कर देना है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं हमने इस बच्चे का जो नाम है यहाँ से हमने डिलीट कर दिया है और वहाँ पे चल के देखेंगे कि उस बच्चे का नाम वहाँ से हट पाया है या नहीं। देख सकते हैं यहाँ पे उस बच्चे का नाम हट गया है। आपको तो आपको वहाँ से उस बच्चे को डिलीट कर लेना है जिसका भी दो बार नाम शो कर रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपको आ जाना है वेरीफाई आधार वाले ऑप्शन में और यहाँ पे आके हम लोग देखेंगे कि जिनका हम लोग नाम डिलीट किए हैं क्या वाकई में यहाँ से वो लाभार्थी हट पाए हैं या नहीं हट पाए हैं। चलिए इसको हम वेरीफाई आधार वाले ऑप्शन को ओपन कर लेते हैं।
यहाँ पे अभी थोड़ा सा रिफ्रेशिंग लेगा, उसके बाद आपका ये जो बच्चों का लिस्ट है या जो भी लाभार्थियों का लिस्ट है यहाँ पे ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि जिस बच्चे को हमने डिलीट किया है उस बच्चे का नाम यहाँ से हट चुका है। ये जो अभिराज कुमार दिखा रहा है ये दूसरे बच्चे का नाम है। यहाँ पे तीन बच्चों का नाम अभिराज दिखा रहा था, लेकिन एक बच्चे का जो नाम था वो अलग था। तो यहाँ पे देख सकते हैं अब दो ही बच्चे का नाम यहाँ पे दिखा रहा है। तो आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि जिस बच्चे को हम लोग डिलीट कर रहे हैं तो वो बच्चे उसी टाइम डिलीट नहीं होंगे। आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेना है, कुछ टाइम बाद, एक दिन बाद यहाँ से वो बच्चे का नाम हट जाएगा। तो इसी प्रकार से आप लोग चेक कर लीजिएगा कि किनका नाम यहाँ पे दो बार दिखा रहा है।
उम्मीद करते हैं कि आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा anganbadi बहनों तक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।